गार्निंग बोई चैनल को सब्सक्राइब करें और दवाएं बेल का आइकन ताकि आप आसके हमारी वीडियो सबसे पहले वेलकम आपका गार्निंग बोई चैनल पे दोस्तों और आज की वीडियो की सुरुआरत ये सुन्दर सुन्दर द्रिश्ट के साथ देखिए इधर गेहूं में गेहूं के खेतों में कटाई हो रही है देखिए चारो तरफ आज सुबह उठा हूँ तो देखा कि आद मौसम बहुत ही अच्छा हो रहा है चारो तरफ ठंडी ठंडी हवा चल रही है और देखिए अभी कुछ दिन बाद ये कि हूँ तैयार हो जाएंगे और ये मेरा पिटूनिया है इसका सीजन और ये फाइकस और ये मैं लेकर आया था भी संडे को नरसरी से देखिए और ये मेरा चाननी का प्लांट है और ये साथ में बोगिन भी लिया कि मैंने कटिंग लगाई है एक्पेरिमेंट कर रहा हूँ और इधर देखिए ये का जानिया है देखिए अब इसके फूल सूख रहा है इधर मेरा इविकस है और ये मेरे मोगरे का प्लांट है अभी पेड़ पोदे बहुत खुस है ठंडी ठंडी हावा चल रही है मौसम जब अच्छा होता तो पेड़ पोदे भी खुस हो जाते है एक ये है मेरा प्लांट है विकस देखिए इस पर पुरा कलियों से भरा हुआ है ये इसे में एक एक ब्रांच पे इस पर चार चार पांच पांच कलियां आई हुई है और ये मैंने बाल्टी भर रखी है बाल्टी भरने से ये होता है कि जो पानी भाब बनके उड़ता है अगर हम पोदो के बगल में रख देते हैं तो एक मोस चर लेवल बना रहता है देखिए काली काली घटाएं चाय हुई है और इधर देखिए इस तरफ मैंने ये बोगन भी लिए लगा रखी है देखिए इसकी मैंने रूट प्रूनिंग कर दी है तो रूट प्रूनिंग करने एक महीने बाद इसमें अब नए नए पत्ते आने सुरू हुए है इसमें अब मेरे को कुछ खाड डालनी है तो अगली वीडियो जरूर मैं बनाऊँगा कि इसमें कौन-कौन सा फोटिलाइजर डालना है ताकि इसमें अच्छे से फ्लावरिंग आ सके और ये मेरा पिटूनिया है देखिए अब इसका भी सीजन ओफ होने वाला है बाकी तो मेरे सारे पिटूनिया सूख गए है अब ये चल रहा है तो ये भी कुछ दिनों बाद खतम हो जाएगा तो इसके मैं सीड रख लूँगा अगले सीजन के लिए ये सब मेरे जो गमले आप देख रहे है ये सब सर्दियों वाले जो फ्लावर लगेते अब कतम हो गए हो तो बस इधर देखिए मेरा रोच का प्लांट है इंगलिस रोच इसकी पत्तिया ड्राई होरी से मैं ज़रूर ग्रीन नेट के नीचे रखूँगा और ये ये मेरे बगल में बोगन विलिया लगा हुआ है इसकी कटिंग में लाया हूँ तो इस पे एक्सपेरिमेंट चल रहा है बोगन विलिया पे इसकी जरूर अपडेट मैं दूँगा इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों गुड़ बाई फिर मिलेंगे जल्दी एक नेस्ट वीडियो में